Confidence interval एक ऐसा टर्म होता है जो आपको बताता है कि बेस्ड ऑन the sample आपकी पॉपुलेशन का मीन क्या हो सकता है, ठीक है। अगर मेरे पॉपुले-, सैंपल का मीन मेरे पास है फॉर एग्जांपल है 50, तो पॉपुलेशन का मीन क्या होगा, इसको हम confidence interval की बेस पे देखते हैं और ये प्रोबेबिलिटी की कैलकुलेशन होती है। And now we will see कि confidence interval असल में होता है क्या और उसकी बेसिक एग्जाम्पल्स कौन-कौन सी हैं। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। मैंने एक पॉपुलेशन से, यानी कि ये मेरे पास एक पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन को पता है आपके पास के काफ़ी पॉइंट्स होते हैं, और ये मेरे पास पांच चीज़ों का इसमें से मैंने सैंपल ले लिया। अब इन पांच चीज़ों का जो सैंपल है ये मुझे वैल्यू एक दे रहे हैं 50 की, ये इनके मीन है, 5 का मीन है। तो मैं इस 50 पे फॉर एग्जांपल ये इसकी प्राइस थी, किसी चीज़ की प्राइस थी, और इन सभी की प्राइसेस का जब मैंने मीन लिया तो मेरे पास 50 आ रहा था मीन इसका, ठीक है। अब ये confidence interval जो है इसकी बेस पे मैं अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि ये जो मीन 50 है, क्या ये पॉपुलेशन की प्राइस की एवरेज भी 50 होगी, या ये 5% ऊपर भी जा सकती है और 5% नीचे भी आ सकती है। और अगर मैं 50 लिखता हूँ तो 50 से पहले भी अगर कोई पॉइंट है और एंड पे भी कोई पॉइंट है तो ऑब्वियसली 50 इसके सेंटर में होगा। And then I can actually say कि 50 तो सैंपल का है, लेकिन based on the population and number of samples in the population and some other criteria ये 50 48 भी बन सकता है और ये 52 भी हो सकता है। सेंटर में 50 है, ये 48 से 52 हो सकता है, ठीक है। ये हम रेंज में बताते हैं। 50 को बाद हम जब पॉपुलेशन पे इन्फ्रेंस जनरेट करें तो हम कह देते हैं कि नहीं यार ये 48 भी हो सकता है, 52 भी, क्योंकि हमने तो 5 लोगों का सैंपल लिया ना, and there are many other points जिनकी प्राइसेस डिफरेंट हो सकती हैं, ये इसकी डिफरेंट हो सकती है, इसकी, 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 इसकी। तो आप क्या कहते हैं, आप कहते हैं कि ठीक है यार ये जो मेरे पास रिजल्ट आए हैं ये 95% ठीक है, और मैं कह देता हूँ कि 5% गलत हो सकते हैं based on the population and sampling criteria. अब वो जो 5% है वो इसको दो रेंजेस में कन्वर्ट कर देता है। एक होता है लोअर बाउंड, लोअर बाउंड, और एक होता है अपर बाउंड, ठीक है। यानी कि आपके पास एक सेंटर वैल्यू होती है हमेशा जब आप मीन करते हैं, किसी भी चीज़ की एवरेज लेते हैं ऑन सैंपल बेसिस, और इससे एक वैल्यू लो होती है, एक वैल्यू हाई होती है, ठीक है। अगर आप इसको X axis and Y axis की बेस पे देखें तो ये आपका लोअर बाउंड होगा, ये आपका अपर बाउंड होगा, ठीक है। तो हमारे पास confidence interval lower bound and upper bound की बेस पे हमारे पास वैल्यूज आ जाती हैं। और कॉमनली जो confidence interval है वो तीन चार वैल्यूज़ की बेस पे चलता है। मैं आपको चारों वैल्यू दिखा देता हूँ। से फॉर एग्जांपल अक्सर औकात जो confidence interval है, लोग ज़्यादातर एक्सपेरिमेंट में पचानवे फ़ीसद अपने आप को कहते हैं कि ठीक है, पाँच फ़ीसद अपने पास गलती के चांसेस रख लेते हैं। कुछ लोग होते हैं कि इसी को 90 परसेंट भी कह देते हैं कि हमने 90 परसेंट ठीक कहा है, 10 परसेंट हमारे पास गलती के चांसेस हो सकते हैं। और कुछ लोग बहुत ज़्यादा सख्त होते हैं, वो कहते हैं कि 99 परसेंट हमारा रिजल्ट ठीक है और एक परसेंट गलत है, ठीक है। इसकी बेस पे हमें स्टैटिस्टिकल एनालिसिस बताओ। सो, ये तीन कैटेगरीज है, 95, 90 एंड 99। ये आप पे भी डिपेंड करता है कि आपने कितना confidence interval जो है उसे चूज़ करना है। अब इसको हम प्रोबेबिलिटी भी बोलते हैं कॉन्फिडेंस की, कि पॉपुलेशन पैरामीटर का आपके सैंपल statistics से कितना फ़र्क है, ठीक है। इसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ अभी, और इससे आपको और भी क्लियर हो जाएगा कि कैसे हम पॉपुलेशन और confidence interval को लिंक कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए, जस्ट इमेजिन कि आपने लाहौर के एक कॉलेज में स्टूडेंट्स का एवरेज टेस्ट स्कोर कैलकुलेट किया है। लाहौर का एक कॉलेज है, आपने उसमें स्टूडेंट्स का एवरेज टेस्ट स्कोर कैलकुलेट किया है। आपने जो सैंपल मीन है ना आपका, वो है 70, यानी कि 70 जो है आपका सैंपल का मीन है। ऑब्वियसली एक कॉलेज के स्टूडेंट का आपने टेस्ट स्कोर कैलकुलेट किया विच इज़ अराउंड 70, और आपने 95% confidence interval कैलकुलेट किया है जो है 68 से 72, यानी कि आपने बताया कि 68 से 72 हो सकता है, मेरे पास जो मीन आया वो 70 आया, ठीक है। इसका मतलब ये है कि आप 95% श्योर हैं कि पूरे कॉलेज का स्टूडेंट का एवरेज स्कोर इसी रेंज में होगा, यानी कि अड़सठ से बहत्तर तक की रेंज में होगा। आप कितने परसेंट श्योर हैं? पचानवे फीसद। अब आपको भी पता है कि पाँच फीसद और भी इधर उधर को चीज़ें जा सकती हैं, बट आप पचानवे फीसद श्योर हैं कि आप अड़सठ से बहत्तर की रेंज के अंदर अंदर हैं। This is what confidence interval is, ठीक है। समझ आ गई बात की? समझ आ गई? मिसाल मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। आपने लाहौर के कॉलेज में स्टूडेंट्स का एवरेज टेस्ट स्कोर कैलकुलेट किया आपके सैंपल की बेस पे, ठीक है, और आप 95% confidence interval कैलकुलेट किया जो अठाठ से बहत्तर यानी कि अड़सठ से बहत्तर के करीब है। एंड इसका मतलब ये है कि आपने 95% श्योरिटी के साथ बताया है कि पूरे कॉलेज के स्टूडेंट्स का एवरेज स्कोर इसी रेंज में होगा, ठीक है। ये सैंपल का है और ये पूरे कॉलेज का है। इसका मतलब ये हुआ कि आप जब सैंपल पे स्टडी करते हैं तो आप 95% confidence interval की बेस पे रेंज बताते हैं, लोअर से अपर बाउंड, सेंटर में मीन होता है।
और आप इस एक रेंज को कहते हैं कि पॉपुलेशन का भी यही होगा, मैं पचानवे फ़ीसद श्योर हूँ, ठीक है। This is what confidence interval is. समझ आ गई यहाँ पे? और confidence interval क्यों ज़रूरी है रिसर्च में, बिजनेस में और बाकी जगहों पे बहुत ज़्यादा इसका इंपॉर्टेंट किरदार है। रीज़न ये है कि जब भी आप confidence interval के बारे में बात करते हैं देन पीपल नो कि confidence interval एक छोटे सैंपल को एनालाइज करके बड़े सैंपल के ऊपर हम कोई ना कोई इन्फ्रेंस जनरेट कर सकते हैं। और ये confidence interval statistical analysis के लिए बहुत ज़रूरी है। ये आप डिसाइड करते हैं कि कितने परसेंट श्योरिटी के साथ आपने रिजल्ट दिखाना है और फिर आपके पास डिफरेंट किस्म के टेस्ट जो हैं वो मौजूद होते हैं। अब हमने क्या करना है, हमने कोशिश करनी है कि जो confidence interval हम देखें वो हमारे पास 95% confidence interval हो। अब confidence interval की एक इक्वेशन जो हमारे पास है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, तब हम फिर आगे चलेंगे। ये हमारे पास confidence interval की इक्वेशन है जी। confidence interval की जो इक्वेशन है वो बहुत आसान है। आप क्या करते हैं, आप confidence interval is equal to X bar plus minus, plus minus क्यों है? अगर माइनस करेंगे तो वो लोअर बाउंड हो जाएगा, अगर आप प्लस करेंगे तो वो अपर बाउंड हो जाएगा, ठीक है। तो प्लस माइनस इस वजह से, इसका मतलब जितना अप होगा उतना ही लो होगा। So Z multiplied by standard error, ये स्टैंडर्ड एरर वही है जो इस तरीके से हमने कैलकुलेट की थी, आपको याद होगा, standard deviation divided by sample size का अंडर रूट, ठीक है। तो ये हमने स्टैंडर्ड एरर जो है ये कैलकुलेट की थी, वेरिएंस से स्टैंडर्ड डेविएशन, हमने वेरिएंस लिया था, उससे हमने स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट की थी, उससे फिर हमने स्टैंडर्ड एरर कैलकुलेट की थी। ये वही स्टैंडर्ड एरर है, यहाँ पे वो आ जाएगी, फिर z आ जाएगा, फिर हमारे पास X bar and so on. ये z जो है ये z स्कोर है ऑफ प्रोबेबिलिटी, ठीक है। फॉर एग्जांपल 95% confidence interval का z स्कोर होता है 1.96 और इस z स्कोर की बेस पे आप अंदाज़ा लगाते हैं कि स्टैंडर्ड एरर और सैंपल ऑफ मीन की बेस पे lower bound and upper bound कैसे आता है। तो ऑब्वियसली ये आप खुद से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन there are tools out there Python के अंदर जिनके थ्रू आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। अब आपके पास कैलकुलेट करने के बाद कुछ इस तरीके से रिजल्ट आता है। अगर हम सभी चीज़ों को इकट्ठा लिखें तो मैं एक एग्जांपल आपके सामने ले आता हूँ। पता नहीं मेरी स्क्रीन को क्या हो गया, but I will put the example here. तो अगर आप यहाँ पे गौर करें ये राइट साइड वाली चीज़ पे, तो for 95% confidence interval the Z score is approximately 1.96। So if your sample mean is 50, मेरा सैंपल मीन है जी 50, ठीक है। अब the sample standard deviation is 10, तो मेरे पास सैंपल स्टैंडर्ड डेविएशन भी 10 आ गई, 50 मेरा मीन है, and your sample size is 100, तो एन भी आ गया मेरे पास, N S E N mean मेरे पास आ गया। Then I can calculate this whole value. से फॉर एग्जांपल स्टैंडर्ड एरर मेरे पास है जी इस बेस पे आ गई। लेट मी शो यू कि ये कैसे कैलकुलेट होनी है। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कि ये हमारे पास है confidence interval का इक्वेशन, ठीक है। इसमें हम वैल्यूज़ ऐड कर रहे हैं, राइट, और जो वैल्यूज़ ऐड हुई हैं वो कुछ इस तरीके से हुई हैं। अब आपको मैं ये वाला दिखाता हूँ। स्टैंडर्ड डेविए-, स्टैंडर्ड डेविएशन 10 है तो डिवाइडेड बाय 100 सैंपल साइज है, तो हमारी जो स्टैंडर्ड एरर आ गई वो 1 आ गई। 1.96 जो है वो बेसिकली जी स्कोर होता है, इसको हमने 1 से मल्टीप्लाई किया, क्यों? क्योंकि स्टैंडर्ड एरर से मल्टीप्लाई करना है ना हमने, तो हमारे पास 1.96 आ गया। At the end 50 plus minus 1.96, तो ये यहाँ से यहाँ तक आपका 95% कॉन्फिडेंस, confidence interval आ जाता है और इसकी बेस पे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका रिजल्ट इस रेंज में होगा। This is very easy to calculate और आपके पास डिफरेंट टूल्स भी हैं पाइथन के अंदर जिससे आप कैलकुलेट करके इस पे अपना काम जो है वो सर अंजाम दे सकते हैं। अब हम चलेंगे जी अगले लेक्चर के अंदर डिफरेंट स्टैटिस्टिकल टेस्ट्स के ऊपर और उन टेस्ट को एनालाइज करके हम देखेंगे कि कैसे परफॉर्म किया जाता है यूजिंग साइपाई लाइब्रेरी। रेडी हैं आप? चलें नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं।